1990 के दश्रक में हुसेन बद्रदीन अल हूती की ओर से बनाए गए संगठन ने इन दिनों इस्राइल, बिटेन और अमेरिका समेथ कई पशिनी देशों के नाक में तम करके रखा है इस्राइल हमास युद की शुरुआत से ही यमन के हूती आतंकी लगातार लाल सागर से गुजरने वाले कमर्शियल जहाजों पर मिसाइलों से हमले कर अपना शिकार बना रहे हैं लाल सागर में एक जहाज को डूबाने के बाद धम्की पर उत्रे हूतियों ने ये तक कह डाला कि लाल सागर से गुजरना है तो पहले इजाज़त लो की जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उसका हश्र बुरा होगा इस बीच खबर सामने आई है कि यमन के हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में जहाजों पर हमलों के बाद अब भूमद्य सागर में इसराइल जाने वाले जहाजों पर अपने हमले बढ़ाने की धंकी दी है इरान समर्थित हूती विद्रोहियों के सैने प्रवक्ता यहा सारिया ने कहा कि हम भूमद्य सागर में किसी भी इलाके में इसराइली बंदरगाओं की ओर से जाने वाले किसी भी जहाज गोन निशाना बनाएंगे हमारा मकसद उन सभी जहाजों को निशाना बनाना है जो इसराइली नेविगेशन पर प्रतिबंद का लंगधन करते हैं बनादे कि इसराइल के भूमद्य सागरिय बंदरगाह यमन से करीब 2000 किलोमेटर दूर है ऐसे में ये साफ नहीं कि हुती इसराइल के लिए कितना बड़ा खत्रा पैदा कर सकते है दावा किया जाता है कि हुतीयों के पास लंबी दूरी की मिसाइलों का बड़ा जखीरा है इरान की ओर से हुती विद्रोयों को कई आदुनिक हतियार मिलते रहते हैं बताये जाता है कि हुतियों के पास है 1600 से 1900 किलोमेटर की दूरी तक मार करने वाली बैलेस्टिक मिसाइले और इरानी शहीद 136 ड्रोन जो की 2000 किलोमेटर तक की दूरी ताय करने की ताकत रखते हैं हुति विद्रोयों ने बीते सुम्वार को हिंद महासागर में ट्रोन हमले में MSC ओरियन कंटेनर जहाज को निशाना बनाया था बताय जाता है कि पुर्तगाली जहंडे वाला जहाज ओमान बंदरगाहों से गुजर रहा था विद्रोय ने पहले अपने हमले को हिंद महासागर तक और यमली तर से बचने के लिए दक्षणी अफरिका के चारों को चकर लगाने वाले जहाजों तक बढ़ाने की धंकी दी थी हाला कि हुतियों का फिलाल पूरा फोकस लाल सागर और अधन की धारी ही रहा है और तलब है कि हुतियों के बढ़ते हमलों के चलते शिपिंग कम्पनियों को दक्षणी अफरिका के आसपास लंबी और अधिक महेंगी यात्राओं के लिए कारगों को फिर से रूट करने के लिए मजबूर किया है हालक ऐसी आश्रंका है कि गाजा पर इस्राइली यूद्व फैलने से पूरे मिडल इस्ट में तनाव आने वाले दिनों में और चरब पर पहुन सकता है